वाड़ी पुलिस स्टेशन क्षेत्र के तहत आने वाले अमरावती राजमार्ग पर बसे ढाबों पर सरेआम अवैध शराब की बिक्री हो रही है। डीसीपी नूरुल हसन ने क्षेत्र के अवैध धंधे बंद करने का वादा किया था, लेकिन उनका वादा खोखला साबित हुआ है। अमरावती राजमार्ग पर अवैध शराब बिक्री का स्टिंग किया गया, तब ये खुलासा हुआ। सूत्रों ने बताया कि सभी ढाबा चालकों से पुलिस को then जाने से अवैध शराब धड़ल्ले से बेची जा रही है। अमरावती राजमार्ग पर बसे पल्ले ढाबा, मीत ढाबा, राजू का ढाबा, अपना ढाबा के साथ अन्य ढाबों पर अवैध शराब बेची जा रही है। पुलिस लीपापोती कार्रवाई कर छोड़ देती है। दूसरे दिन जैसे कि वैसे शराब की बिक्री शुरू हो जाती है। बंद के दिन चांदी होती है। शहर में जिस दिन बंद रहा उस दिन ढाबे पर भारी भीड़ के साथ शराब बेची जाती है। देसी विदेशी हर तरह की शराब ढाबों पर देर रात तक मिलती है। महंगे दामों पर शौकीन भी शराब पीते हैं। nagpur शहर के लोग अमरावती राजमार्ग के ढाबे का रास्ता पकड़ते हैं। देर रात तक ढाबे शुरू रहते हैं और शराब की अवैध तरीके से बिक्री करते हैं। सूत्रों ने यह भी बताया कि कुछ पुलिस व एक्साइज के अधिकारी भी ढाबे पर खा पी कर जाते हैं। ढाबे पर अवैध शराब की बिक्री होने से सरकार का राजस्व भी डूब रहा है। वाहन चालक ढाबे पर ही शराब पीते और अमरावती राजमार्ग होने से चालक ढाबे पर ही शराब पीकर आराम फरमाते हैं। कुछ तो शराब के नशे में झगड़े पर भी उतर जाते हैं। असामाजिक तत्व भी ढाबे पर शराब पीकर देर रात को कार्रवाई को अंजाम देते हैं। वाड़ी वर्धामना ट्रांसपोर्ट क्षेत्र होने से सैकड़ों वाहन चालक ट्रक में ही आराम करते हैं। ऐसे में शराबी चोरों ट्रक चालकों को ही निशाना बनाते हैं। अब तक कई शिकायतें भी पुलिस में दर्ज हुई है। साथ ही ढाबों पर पंगा होता है। क्षेत्र के ढाबे देर रात तक शुरू होते हैं। वहां हर तरह की शराब मिलती है। शराब पीने के बाद ग्राहक आपस में तू तू मैं मैं पर उतर जाते हैं, जिसके कारण वारदातें भी बढ़ती है। मगर यह बात उभर के नहीं आती। आखिर ढाबे की शराब क्यों बंद नहीं होती? ढाबा व्यवसायी सालों से अवैध शराब का धंधा चला रहे हैं। आखिर इन पर कड़ी कार्रवाई क्यों नहीं होती? यह सवाल नागरिक कर रहे हैं। INBCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।